Hello everyone, welcome to Shivi's classes. और आज के वीडियो में हम देखेंगे बच्चों नर्सरी बच्चों के लिए मैथ्स की वर्कशीट। तो first question is given, match the same numbers. यहाँ पे मैंने वन से लेकर नाइन तक के नंबर्स लिखे हुए हैं और उसके बाद उन्हीं नंबर्स को यहाँ पे मैंने ऊपर नीचे करके लिखा है। और आप बोल आपको बोलना है बच्चों को कि ये वो सेम नंबर्स को मैच कराएं। लाइक यहाँ वन लिखा है तो वन को वन नंबर से मैच कराएंगे, टू को टू के नंबर से मैच कराएंगे, थ्री को थ्री से मैच कराएंगे। इसी तरह से बच्चे सेम नंबर्स को मैच कराएंगे। आप बच्चों को इसी तरह से कलरफुल कॉपी बना के देंगे तो वो पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। Next question is given, count and write. बच्चों को बोलिए कि ये सारे फिगर्स को काउंट करें और यहाँ पे उसका नंबर लिखें कि वो कितने नंबर्स हैं। तो here first picture is given one two three, तो बच्चे यहाँ लिखेंगे three. One two three four five six, six. One two three four five six seven eight, one two three four five, one two. Now see the next question, after, before and between. क्योंकि नर्सरी के बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो उन्हें आफ्टर बिफोर बिटवीन में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, तो आप इस तरह से उन्हें नंबर लाइंस ड्रॉ करके दीजिए और नंबर लाइंस पे उन्हें आफ्टर बिफोर नंबर बताइए। तो आफ्टर बिफोर में क्या होता है, लाइक आफ्टर मतलब आगे के नंबर्स यानी बाद वाले नंबर्स, तो नंबर लाइन में हम आगे की तरफ बढ़ते हैं जब हमें आफ्टर करना होता है। तो तो यहाँ पे फोर लिखा है, देखेंगे नंबर लाइन में फोर कहाँ है, यहाँ पे। तो आप बच्चों से बोलिए कि फोर के बाद यानी फोर के आगे कौन सा नंबर है, तो फोर के आगे नंबर आ रहा है क्या, फाइव। तो यानी फोर के बाद क्या आता है, फाइव। तो यहाँ पे फोर के आफ्टर में लिख देंगे फाइव। नेक्स्ट नंबर सेवन है, तो यहाँ पे देखेंगे नंबर लाइन में सेवन कहाँ लिखा है, यहाँ पे लिखा है। तो सेवन के बाद कौन सा नंबर है, नंबर एट। तो यहाँ पे बच्चे लिखेंगे नंबर एट। इसी तरह से टू नंबर नंबर लाइन पे देखेंगे, टू यहाँ पे, टू के आगे कौन सा नंबर, टू के आफ्टर में कौन सा नंबर है, नंबर थ्री। तो टू के आफ्टर में लिखेंगे नंबर थ्री। पहले वो नंबर लाइन पे इस तरह से करेंगे, फिर धीरे धीरे उन्हें प्रैक्टिस में जब आ जाएगा तो वो बिना नंबर लाइन के ये आफ्टर बिफोर बिटवीन करने लगेंगे। नेक्स्ट बिफोर, बिफोर में क्या होता है, बैक हमें जाना होता है यानी बैकवर्ड काउंटिंग करनी होती है। तो सपोज यहाँ पे थ्री लिखा है तो थ्री नंबर लाइन में कहाँ है, यहाँ है, ठीक है। तो थ्री के बिफोर में यानी थ्री के पहले, तो थ्री के पहले कौन सा नंबर है, नंबर टू। तो यहाँ पे लिखेंगे number two. Next number five, five number line में यहाँ पे, तो हम बैक जाएंगे, फाइव के बैक में कौन सा नंबर है, फोर। तो यहाँ लिखेंगे नंबर फोर।
Next is given ten. Ten के बिफोर में कौन सा नंबर है? नंबर नाइन, तो यहाँ पे लिख देंगे नंबर नाइन। तो इसी तरह से आप बाकी के क्वेश्चंस बच्चों से सॉल्व करा सकते हैं। Now next is given between. अब बिटवीन सबसे इजी होता है। यहाँ पे देखेंगे बिटवीन में बीच का नंबर, बिटवीन मीन्स बीच में, टू और फोर के बीच में, टू और फोर के बिटवीन में कौन सा नंबर आता है, तो नंबर लाइन पे देखते हैं। यहाँ पे टू लिखा है और यहाँ पे फोर लिखा है, तो टू और फोर के बिटवीन में कौन सा नंबर है? नंबर थ्री, तो यहाँ लिख देंगे number three. Now next six and eight, six and eight, six और एट के बिटवीन में कौन सा नंबर है? नंबर सेवन, तो यहाँ लिखेंगे सेवन। तो इस तरह से आप बच्चों को ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करा सकते हैं। Now see the next question, circle the given number. अब यहाँ पे एक नंबर लिखा हुआ है नंबर एट। अब यहाँ एक पिक्चर ड्रॉ है, उसके अंदर मैंने बहुत सारे नंबर्स लिखे हैं। तो आपको क्या करना है, बच्चों को बोलना है कि इन नंबर्स में से जितने जहां जहां एट लिखा है उसे सर्कल करना है। तो बच्चे इसमें देखेंगे जहां जहां पे एट लिखा हुआ है, यानी ये वाला पिक्चर बना हुआ है, वहां वहां बच्चे उसे सर्कल करेंगे। इससे क्या होता है, इस क्वेश्चन से बच्चों की रिकॉग्निशन पावर बढ़ती है। ठीक है, जैसे छोटे में जब बच्चे अकाउंटिंग पढ़ते हैं तो वो वन टू टेन तक, वन टू ट्वेंटी तक बोल तो जाते हैं, बट उन्हें लिखना नहीं आता, वो नंबर्स को पहचानते नहीं है, रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस आप उन्हें देंगे तो इससे बच्चे रिकॉग्नाइज करना सीखेंगे कि ये नंबर एट है। तो इतने नंबर्स में अगर वो सेम नंबर्स को सर्कल करेंगे तो उन्हें कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि एट इसी को कहते हैं। नेक्स्ट फाइव है। अब इतने नंबर्स में आपको बोलना है कि बच्चों को कि फाइव नंबर्स को सर्कल करें, तो यहाँ पे फाइव है, again five, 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 five. Now see the next question, three. अब इसी तरह इस पिक्चर में बच्चों को थ्री थ्री को सर्कल करना है और नेक्स्ट में सेवन को सर्कल करना है, right. Now see the next question, question number five, write the missing numbers. यहाँ पे बच्चों को मिसिंग नंबर्स करने हैं। सपोज यहाँ पे फोर लिखा हुआ है तो फोर के बाद कौन से नंबर्स आएंगे, यहाँ टू लिखा है तो टू के बाद कौन से नंबर्स आते हैं, थ्री फाइव लिखा है तो फाइव के बाद कौन से नंबर आते हैं, यानी बच्चों को ये काउंटिंग कंप्लीट करनी है। तो अगर बच्चे डायरेक्ट नहीं लिख पा रहे तो आप उनसे बोलिए कि वो पढ़ें वन से, one two three four, four के बाद क्या आता है five, then six, seven, eight. Now next number two, two के बाद three, four, five. Now see the next, five है, six, seven, eight.
तो ये हो गई नर्सरी की वर्कशीट। इसके प्रीवियस वीडियोस में भी मैंने आपको बच्चों को काउंटिंग लिखना कैसे सिखाना है और फिर उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको कराए हुए हैं। तो अगर आप मेरा वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाके वो वीडियोस भी देख सकते हैं। ये सारी वर्कशीट कराने के पहले आप बच्चों को इस तरह से नंबर्स ट्रेसिंग करके उन्हें नंबर रिकॉग्नाइज करना सिखाइए कि ये फाइव होता है, ये सिक्स होता है, इसी तरह से ऐसे एट बनता है। आप इस तरह से बच्चों को आइसक्रीम बना के या कोई भी फिगर ड्रॉ करके ऐसे ऐसे सर्कल बनाइए और बच्चों को बोलिए कि एट सर्कल्स को काउंट करके कलर करें, एट को ट्रेस करके लिखें, फिर एट को वो अपने से लिखें। यहाँ पे एक अबैकस बना के बच्चों को बोलिए यहाँ पे one two three four five six seven eight rings बनाएं। इससे क्या होगा, बच्चों का एट का कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा। इसी तरह से आप बच्चों को नाइन टेन यानी वन से लेके टेन तक पहले आप इस तरह से उन्हें नंबर्स लिखना सिखाइए, नंबर्स को रिकॉग्नाइज करना सिखाइए, उसके बाद आप ये सारी वर्कशीट उनको सॉल्व करा सकते हैं। तो ये हो गई नर्सरी की वर्कशीट। इसके बाद मैं और भी बहुत सारी वर्कशीट्स इस चैनल पे प्रोवाइड कराऊंगी। तो प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो ये यूज़फुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें।